तो बच्चों, पहले वाले वीडियो में हमने सीरीज कॉम्बिनेशन को डिस्कस किया था और उसकी बेसिक कंसेप्ट को समझा था। आज हम इस वाले में इसके पैरेलल कॉम्बिनेशन को डिस्कस करेंगे। तो पैरेलल को पहले हम कंडक्शन ऑफ चार्ज लेके चलते हैं। कंडक्शन ऑफ चार्ज में देखिए क्या होता था कि जैसे एक रजिस्टर ये है और एक दूसरा रजिस्टर है, और जब ये जिस भी सोर्स से जुड़े होते थे, जब उस सोर्स से आपका चार्ज आता था, जो जिस चार्ज जिस रेट से फ्लो होता है उसको क्या कहते हैं, करंट कह देते हैं। तो जैसी करंट आती थी, इसको जब दो पाथ मिलते थे तो ये डिवाइड हो जाती थी। सपोज, अ, ये ऊपर वाला कंडक्टर हो गया और ये नीचे वाला है, तो एक सपोज इधर गई I one, इधर गई आई टू। अब ठीक इसी तरह का स्लैब के लिए भी होगा। तो मान लिया कि हमारे पास दो स्लैब हैं जिनमें हीट फ्लो करनी है। अब अंतर क्या है कि यहाँ पर ये देखना पड़ेगा कि दोनों को हम लोग लेंथ में इक्वल ले लेंगे, ठीक है ना। एरिया इनके डिफरेंट हो गए, मान लिया इसका area A one A two और लेंथ इनकी एल ले ली सेम, इसको के वन इसको के टू। तो अब इसमें क्या होगा, जैसे यहाँ पर होता था कि ये जो दोनों एंड होते थे, जब बैटरी से हम इनका पोटेंशियल डिफरेंस नापते तो वो क्या आता दोनों के लिए सेम आता है। सीरीज में जैसे करंट कांस्टेंट रहती तो पैरेलल में क्या होती है, वोल्टेज या जिसको हम पोटेंशियल डिफरेंस कहते हैं वो क्या होता है, वो कांस्टेंट रहता है। तो ये ऐसे ही यहाँ पर होगा, ये दोनों एंड अब क्या होंगे, सेम टेम्परेचर पे होंगे। तो यहाँ पर भी क्या होगा कि डी थीटा दोनों के लिए सेम हो जाएगा। यहाँ पर भी दोनों के लिए सेम था, ऐसे यहाँ पर डी थीटा दोनों के लिए सेम हो जाएगा। अब जब यहाँ से हीट आएगी तो हीट का जो फ्लो है आई के इक्विवेलेंट कौन हो गया, एच। इसके फिर दो पार्ट यहाँ भी हो जाएंगे जैसे यहाँ हो रहे हैं, लेट इसमें एच वन और इसमें एच टू। तो यहाँ डिवाइड होगा तो क्या बनेगा, I is equal to I one plus I two. Similarly यहाँ पर क्या बन जाएगा, H is equal to H one plus H two, ठीक है। तो बाकी एच का फॉर्मूला हमें पता ही है, एच इज इक्वल टू क्या होता है, क्यू बाई टी। तो के ए, ये फॉर्मूला आता था डी थीटा अपॉन, अ, एल, और यहाँ टाइम था, टाइम टाइम डिवाइड होगा तो के डी थीटा बाई एल आता था। तो एच वन के लिए क्या बन जाएगा, के वन ए वन। अब डी थीटा तो दोनों के लिए सेम हो जाएगा क्योंकि सेम पॉइंट है दोनों के, D theta divided by L भी सेम हो जाएगा। नेक्स्ट बन जाएगा K two A two D theta divided by L, और लेट इनका जैसे हम यहाँ पे इक्विवेलेंट लेते थे, आई की I one की जगह क्या आ जाएगा, वी बाई आर वन आता था, यहाँ पर वी बाई are to, और इसका इक्विवेलेंट हम वी बाई आर ले लेते थे। तो ऐसे यहाँ पर हम एच की बात करेंगे तो फिलहाल एच को अभी हम रेजिस्टेंस की फॉर्म में ना निकाल के हम इसको के की फॉर्म में निकालते हैं, बाद में हम इसको रेजिस्टेंस की फॉर्म में भी निकालेंगे। तो ये बन जाएगा, लेट इनका इक्विवेलेंट अगर हमने के मान लिया तो के ठीक हो गया। अब उसका एरिया क्या होगा, इन दोनों के एरिया के इक्वल हो जाएगा, यानी कि हमारा जो नेक्स्ट जो इसका इक्विवेलेंट होगा वो कुछ इस प्रकार का होगा कि उसका एरिया इन दोनों के सम के equal A one plus A two हो जाएगा, ठीक है नी, A one plus A two के इक्वल, और ये इसका एल हो जाएगा और बाकी डिफरेंस आपका सेम रहेगा क्योंकि लेंथ इसकी बिल्कुल इसी के इक्वल होगी। तो ये के तो ठीक हो गया। उसके बाद क्या आएगा, के के साथ एक ही जगह पर A one plus A two और डिवाइडेड बाई एल और इंटू में आ जाएगा डी थीटा, ठीक है। तो डी थीटा सबका कैंसिल हो गया, तो K A one plus A two, L भी सबके कैंसिल, तो K one A one K two A two. अब इसको डिवाइड कर दें तो के इज इक्वल टू क्या आ गया, K one A one plus K two A two upon A one plus A two. अगर ये सपोज तीन होते तो K one A one plus K two A two plus K three A three upon A one plus A two plus A three, इस तरह से ये एन के लिए भी बन सकता है। तो ये तो आ गया इसके पैरेलल में जो इक्विवेलेंट के है उसके लिए फॉर्मूला आ गया। तो अब इसमें कंडीशन हम डाल सकते हैं, ये आपकी बुक्स में ये फॉर्मूला होता है तो वहाँ आप दूसरे ढंग से सीखते हैं, यहाँ देखिए मैंने आपको एक दूसरे तरीके से निकालना सिखाया। अब इसमें एज्यूम कर लेते हैं, लेट अगर ऐसा हो जाए कि A one is equal to A two, ठीक है ना, तो के इज इक्वल टू आ गया K one A one plus K two A one upon कितना हो जाएगा टू ए वन, ये कैंसिल, तो K is equal to K one plus K two by two, ठीक है, एक फार्मूला तो ये हमारा नेट के के लिए बना। तो इसी से हम लोग इसके एच आर के लिए फॉर्मूला बनाते हैं कि आर के लिए फॉर्मूला क्या बनता है। जैसे यहाँ आर के लिए क्या फॉर्मूला बना, one upon R equal to one upon R one plus one upon R two. तो अब हम यहाँ चेक करते हैं कि क्या ऐसा ही फॉर्मूला इसके आर के लिए भी बनता है नहीं बनता, जैसे कि सीरीज में बना था। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसी फॉर्मूले को लेके चलते हैं और इसी से उसको इंटर रिलेट करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए वो क्या बनेगा कि जैसे हमारा एच का जो फॉर्मूला था, तो एच का फॉर्मूला क्या आया था कि एच के फॉर्मूले से ही हम इसको जोड़ेंगे। ये बनना था K one A one D theta divided by L. Similarly यहाँ बना था K two A two D theta by L. इससे हमने इसको जोड़ना सीखा था। अब प्रश्न क्वेश्चन मार्क ये अराइज होता है कि क्या यहाँ से इसके आर के लिए फॉर्मूला निकलता है या नहीं निकलता है। तो जैसे कि हमें पता है आर जो होता है वो होता है एल अपॉन के होता है ना, हमने इसको निकालना सीखा था पहले वीडियो में, R is equal to L upon K. तो अब अगर हम इसको देखें उल्टा करके तो ये डी थीटा अगर हम इससे कॉमन ले लें और इसको ऐसा लिख दें, sorry one upon L divided by K one A one, ठीक है ना। सिमिलरली यहाँ भी one upon divided by L upon K two A two. तो ये देखिए क्या बना formula, H is equal to D theta देखिए ये एल अपॉन के क्या गया, पहले वाले का thermal resistance R H one लिख दिया, ये सेकेंड वाले का thermal resistance R H two. अब यहाँ से देखें एच अपॉन डी थीटा, ठीक है, तो एच अपॉन डी थीटा क्या बनेगा इसको देखते हैं। तो एच अपॉन डी थीटा क्या बनेगा, एच इनका इक्विवेलेंट की बात आई, तो एच अपॉन डी थीटा की वैल्यू अगर हम निकालें तो वो क्या बनेगी, एच इज इक्वल टू आ गया के, जो भी इसका इक्विवेलेंट हो गया K A one plus A two, और वो आगे हो जाएगा डी थीटा अपॉन एल, ठीक है। अब यहाँ डी थीटा से डिवाइड करा, ये कैंसिल, तो ये क्या बन गया, ये जो इसका इक्विवेलेंट है उसका वन अपॉन आर बन गया, यानी कि इसकी जगह हम लिख देंगे वन अपॉन आर एस। तो बच्चों आपने देखा कि ये बिल्कुल कनेक्ट है किससे, आपके सिंपल सर्किट या जिसको हम करंट इलेक्ट्रिसिटी वाला चैप्टर कहते थे, कहते हैं उससे जुड़ा हुआ है हीट कंडक्शन से। तो इस तरह से आप लोग इनको जोड़ के निकालना सीख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आगे हम और भी ऐसे कुछ टीडियस टॉपिक होंगे उसको इंटर कनेक्ट करना सीखेंगे। Thank you.